मेश राशी आजी विका से लाब होगा बुजर्गों के साथ समय बिताएं अपने मित्र की सला से आप काम कर लेंगे मित्र की सला से लाब होगा काम बन जाएगा शुबरंगे आपके लिकत्थाई उपाय के तोर पर की सरकाते लगता है व्रशब राशी आजी विका में बदलाव ना करें अपने कारें समय पर करें देवी दुर्गा की उपासना आज ठीक रहेगी शुबरंग होगा हरा कच्चा दूद दान कर देज़े मिथुन राशी आज परिवार की परिशानी खत्म होगी नया वहान खरीदने का योग भी बन गया है महत तो पुन कारे में आपको सफलता मिलेगी शुबरंग होगा आपके लिए गुलाबी आज लाल फल का दान जरूर करें करकराशी सेहत का ध्यान रखें बच्चे कोई लापरवाही ना कर परिवार में खुशी का माहूल रहेगा शुबरंग है आपके लिए पीला आज चावल का दान जरूर करें सिंग राशी रुका हुआ धन मित्रो आज आपको मिलेगा शेयर मार्किट में कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी घर में मांगलिक उत्सव होंगे शुबरंग है आपके लिए कत्थई और आज गेहूं का आटा जरूर दान कन्यराशी नई नौकरी प्राप्ती में मुश्किलें आएंगी अपना मकान बदलने का योग बना हुआ है जरूरतमंद बच्चों की मदद करें शुबरंग है आपके लिए नारंगी आज जीव जन्तूओं की सेवा जरूर करें तोला राशी विवाह तै होकर बात बिगड सकती है किसी भी काम में लापरवाही ना करें अपना भेद किसी को ना दें शुबरंग है आपके लिए मरून उपाय क्या करें किसी कन्या के विवाह में मदद कर दीजिए विरिश्चिक राशी मुकदमे के मामले में आज आप सफल होंगे नोकरी में परिवर्तन हो सकता है अपने खर्चों पर रोक लगाएं शुबरंग है आपके लिए लाल उपाय क्या करें कच्चा दूद शिविलिंग पर चड़ाईएगा आपका मन शांग रहें दनुराशी काम का दबाव खत्म होगा अपने संबंदों में अपने रिलेशन्चिप में कोई दरार ना आने दे चोटी आत्रा का योग है शुबरंग है आपके लिए जामुनी उपाय क्या करें हल्दी का तिलक जरूर करें मकर्राशी शेर मार्किट से लाप होगा उधर दिया धन भी वापिस मिलेगा संतान प्राप्ती का युग बना हुआ है शुबरंग है आपके लिए हरा उपाय क्या करें गाय की सेवा आज आपको जरूर करें कुम राशी पिता पुत्र का वहर विरूत आज खत्म हो जाएगा दोपहर बाद हर कारें आपका सफल होने लगेगा अपने परिवार को समय जरूर दे शुबरंग है आपके लिए गुलाबी आज अन्न का दान जरूरतमन्द लोगों को महिलाओं को कर दीजिए हर कारें में आपको सफलता में परिविलिंग पर प्रदोश काल में चड़ाएं और गुड की खीर बना कर जरूरतमन्द लोगों में बाट दें ये छोटा सा उपाय आपके रुके विधन की प्राप्ती जरूर कराएगा देखिए अपने कारे की सफलता के लिए एक लोटा आप जल का भरें उसमें कम से कम 27 लाल मिर्च के बीज डालिए और भगवान सूरे को अर्ग दे दीजिए अर्पित कर दीजिए और थोड़ा सा जल अपने माथे पर उसका छीटा दीजिएगा लाप मिलेगा देखिए हर व्यक्ति चाहता है कि वो स्वस्त रहे तंदुरुस्त रहे चुस्त दुरुस्त रहे लेकिन कभी कभी ऐसा नहीं हो पाता तो आप अपनी रोग प्रतिरोधक शमता को बढ़ाने के लिए सुभह के समय खाली पेट आमले के रसका सेवन करना शुरू कर देजिए आपकी बिमारिया धीरे-धीरे कम हो दक्षिन दिशा की और आसन पर आप बैठें यानि कि आपका चेहरा साउट साइड होना चाहिए भैरव सहस्त्र नाम का आपको पाट करना है और भगवान भैरव को लोंग और बताशे आप अरपित करिएगा आपका हर कारिय सफल भी होगा हर दुख परेशानी संकट से आप बचे रहेंगे